Hello friends, PPT YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ साइंस के Previous year questions का पार्ट टू। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि Previous year questions का एग्जाम में बहुत ही अहम रोल होता है, इसलिए आप इन क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखिए। दोस्तों, कुछ कमेंट्स भी आ रहे हैं कि सीरीज को लगातार जारी रखिए, साइंस करा दीजिए, मैथ करा दीजिए। दोस्तों, आप उस चीज़ की टेंशन मत लो, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ और एग्ज़ाम तक लगातार एमसीक्यू की सीरीज़ जारी रखूँगा। दोस्तों, टाइम लगता है क्वेश्चन paper से डायरेक्ट क्वेश्चन को छांट कर क्वेश्चन को कॉपी करके आपके सामने लेके आता हूँ। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, जितना सपोर्ट आप करोगे उससे डबल सपोर्ट मैं करूँगा। और दोस्तों, आपने मेरी वीडियोस में देखा भी होगा कि सीधी बात होती है, कोई बकवास नहीं होती, कोई टाइम वेस्टिंग नहीं होती। तो दोस्तों, चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। वायु प्रदूषण के कारण होने वाली कारों के द्वारा उत्सर्जित प्रमुख गैस होती है। Which gas is mainly released by cars to cause air pollution. पूछा गया है कि कारों के द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है जिससे एयर पोल्यूशन होता है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ए, कार्बन मोनोऑक्साइड। जो कार्बन मोनोऑक्साइड होते हैं ना दोस्तों, पचास परसेंट व्हीकल से यानी कि वाहनों से छोड़ी जाती है। अगर बात करें मीथेन, तो मीथेन दोस्तों जो गोबर गैस होती है, बायोगैस होती है, उसमें मीथेन का ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता है। अगर बात करें कार्बन डाइऑक्साइड की दोस्तों, तो हम जो श्वास द्वारा छोड़ते हैं ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ते हैं, और प्लांट क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस एक ग्रीन हाउस गैस भी है जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए ज़्यादा जिम्मेदार होती है। अगर बात करें ओजोन की, तो ओजोन जो है वो समताप मंडल के अंदर पाई जाती है दोस्तों। ओजोन परत जो है वो समताप मंडल में होती है। अब समताप मंडल कहाँ होता है, जैसे क्षोभ मंडल यानी कि ट्रोपोस्फियर, और ट्रोपोस्फियर से ऊपर जो होता है वो होता है स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल, और वहीं उसी के अंदर होती है ओजोन लेयर। अगर इनके फॉर्मूला की बात करें तो दोस्तों ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री, कार्बन डाइऑक्साइड का C O two, methane C H four और कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ। यहाँ पर दोस्तों कार्बन मोनोऑक्साइड से एक क्वेश्चन और बनता है कि बंद कमरे में अंगीठी जलाकर क्यों नहीं सोना चाहिए। दोस्तों, आग क्या करती है, ऑक्सीजन को कंज्यूम करती है जब जलती है। जब ऑक्सीजन की लिमिटेड सप्लाई में आग जलती है तो दोस्तों आग प्रोड्यूस करती है कार्बन मोनोऑक्साइड। अब कमरे की ज़्यादातर ऑक्सीजन तो यूज़ हो जाती है आग के द्वारा। अब जो व्यक्ति कमरे के अंदर है वो श्वास लेगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड उसके श्वास के द्वारा अंदर चली जाएगी। और कार्बन मोनोऑक्साइड की दोस्तों एक प्रॉपर्टी होती है कि ये ऑक्सीजन से भी ज़्यादा ब्लड में घुल सकती है, और जैसे ही ज़्यादा मात्रा में सी ओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड ब्लड में घुल जाएगी तो यह आदमी को बेहोश कर देती है व्यक्ति को, और एक समय बाद उसकी मृत्यु हो जाती है दोस्तों। तो इसलिए बंद कमरे में आग नहीं जलानी चाहिए। ऑक्सीजन को कंज्यूम कर लेते हैं और पता भी नहीं चलता दोस्तों आदमी कब बेहोश हो जाता है, और अगर उसको टाइम से नहीं संभाला जाए तो वो मर भी सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी दंड चुंबक के दो टुकड़े किए जाते हैं तब प्राप्त होता है। दोस्तों जब किसी दंड चुंबक या बार मैग्नेट या छड़ मैग्नेट के दो टुकड़े किए जाते हैं तो दो छोटे पूर्ण चुंबक प्राप्त होते हैं। पूर्ण चुंबक मतलब दोनों ही टुकड़ों के अपने अपने नॉर्थ पोल और साउथ पोल यानी कि उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव होंगे। ऐसा नहीं होता कि हमने किसी चुंबक को काट दिया और एक नॉर्थ पोल उसका अलग हो गया, साउथ पोल अलग हो गया, ऐसे नहीं होंगे। कितने भी टुकड़े कर लो दोस्तों, वो नॉर्थ पोल और साउथ पोल हर टुकड़े में मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांध में संग्रहित पानी में ऊर्जा होती है, the energy in the stored water of dam. दोस्तों बांध में जो पानी होता है वो एक जगह पे खड़ा पानी होता है, वो चलता हुआ पानी तो होता नहीं है। जैसे नदी अगर होती, नदी में पूछा होता तो पानी चल रहा होता और चलते हुए पानी में गति होती है तो गतिज ऊर्जा होती। लेकिन अब बांध में जो पानी है वो खड़ा है और उसकी स्थिति क्या है, वो ऊंचा होता है बांध, तो उसकी ऊंचाई यानी कि हाइट या उसकी स्थिति के कारण जो उसमें ऊर्जा आती है वो होती है स्थितिज ऊर्जा। तो दोस्तों अगर गति होती है तो गतिज ऊर्जा और स्थिति के कारण जो ऊर्जा होती है वो स्थितिज ऊर्जा। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी स्थितिज ऊर्जा। दोस्तों आपको इनके फार्मूले भी पता होने चाहिए। गतिज ऊर्जा का फार्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, जिसमें एम होता है द्रव्यमान यानी मास और वी होती है वेलोसिटी। स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला होता है एम जी एच यानी कि mass into gravity into height. Next question है, आकाश में नीला रंग प्रकट होने के साथ संबंधित प्रकाश की परिघटना है। दोस्तों आकाश में जो नीला रंग होता है वो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। आपने प्रकाश चैप्टर में पढ़ा होगा कि लाल रंग की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है और व्योलेट कलर की वेवलेंथ सबसे कम होती है। तो दोस्तों विबग्योर भी आपने पढ़ा होगा, जिसमें लास्ट में जैसे व्योलेट, इंडिगो और ब्लू, जो ये तीन कलर होते हैं ना, व्योलेट की वेवलेंथ सबसे कम, इंडिगो की उससे थोड़ी ज़्यादा होती है और ब्लू की उससे थोड़ी ज़्यादा होती है। तो दोस्तों ये तीनों कलर क्या होते हैं, इनकी वेवलेंथ तो होती है कम। वायुमंडल में जितने भी धूलकण वगैरह होते हैं ना, इनकी वेवलेंथ उनमें फंस जाती है और फंस के प्रकाश फैल जाता है। जबकि जो लाल रंग और ग्रीन रंग जो दूसरे जिनकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है वो उन धूलकण से आसानी से निकल जाते हैं वेवलेंथ ज़्यादा होने के कारण, इसलिए उनका फैलाव कम होता है। इसलिए आकाश का जो नीला रंग होता है दोस्तों वो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ के द्वारा ऊष्मा के स्थानांतरण की प्रक्रिया कणों के बिना वास्तविक गतिमान हुए हो कहलाती है। Name the process in which transfer of heat takes place without actually moving the particle of matter. दोस्तों इसका राइट आंसर है चालन। ये जो चालन, संवहन और विकिरण, ये तीनों क्या होती है, तीनों ही ऊष्मा स्थानांतरण की प्रक्रिया होती है दोस्तों। दोस्तों संवहन का एग्जाम्पल है, जैसे गैस के ऊपर या चूल्हे के ऊपर पानी को गर्म करते हैं ना, तो पानी जब उबलता है तो उसमें क्या होता है दोस्तों, नीचे वाला जहाँ आग के पास वाला पानी होता है जिसमें जिसको ऊष्मा मिलती है, वो ऊष्मा को लेकर खुद ऊपर आता है और ऊपर वाला पानी नीचे जाता है। तो जिसमें पदार्थ के कण खुद ऊष्मा लेकर चलते हैं उसको बोलते हैं संवहन।
और चालन, जिसमें जैसे चालन का एग्जाम्पल होगा दोस्तों लोहे की छड़ वगैरह, उसमें क्या करते हैं, एक साइड गर्म करते हैं तो दूसरी साइड उष्मा पहुंच जाती है, लेकिन लोहे के जो कण होते हैं वो ट्रैवल नहीं करते, तो वो होता है चालन। इसमें पदार्थ की आवश्यकता पड़ती है। और जो विकिरण का एग्जाम्पल है सूर्य की धूप, सूर्य की धूप पृथ्वी पर आती है, बीच में दोस्तों उसको मीडियम की भी आवश्यकता नहीं होती, कणों की आवश्यकता नहीं होती, इसलिए इस प्रक्रिया को विकिरण बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च रक्तचाप इसे कहते हैं। This is called high blood pressure. दोस्तों आप सभी को पता है हाई बीपी लो बीपी तो आम प्रॉब्लम है, आप सभी ने सुना होगा। तो रक्त संचार में बढ़ाव, यानी कि जो ऑप्शन ए है वो राइट आंसर होगा। रक्त के संचार में बढ़ाव हो जाता है, इंक्रीज इन ब्लड सर्कुलेशन, उसी को बोलते हैं उच्च रक्तचाप। यदि रक्त संचार में घटाव हो जाए, डिक्रीज हो जाए ब्लड सर्कुलेशन, तो उसको बोलते हैं लो बीपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश ऊर्जा के एक अनवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है। Dash is an example of non renewable source of energy. दोस्तों ऊर्जा के वे स्रोत जो हमें दोबारा प्राप्त हो सकते हैं उन्हें कहते हैं नवीकरणीय, यानी कि रिन्यूएबल। और जो दोबारा प्राप्त नहीं हो सकते, जो एक बार यूज़ हो गए तो हो गए दोस्तों, उनको कहते हैं नॉन रिन्यूएबल, यानी कि अनवीकरणीय। तो ऑप्शन के हिसाब से दोस्तों देखिए, कोयला जो है इसका राइट आंसर होगा। वृक्ष भी दोबारा प्राप्त किए जा सकते हैं, हवा भी दोस्तों हर रोज़ चलती रहती है, और पानी भी पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा है दोस्तों। तो कोयला जो है वो लिमिटेड अमाउंट में है, यानी कि कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम, ऐसे जो दोस्तों ऊर्जा के स्रोत है ना, वो अनवीकरणीय है, एक बार ख़त्म हो गए तो दोबारा नहीं आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन के गति संबंधी डैश नियम में कहा गया है कि प्रत्येक क्रिया पर एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यानी every action has equal and opposite reaction. तो इसका राइट आंसर है सी, यानी तृतीय नियम। जो तीसरा नियम है न्यूटन का, उसमें यही कहा गया है कि प्रत्येक क्रिया पर एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। इसके एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, जैसे बंदूक से गोली चलती है, गोली तो सामने की तरफ जाती है, वो एक्शन होता है, वो क्रिया होती है। और जो धक्का कंधे पर यानी कि पीछे की तरफ जो धक्का लगता है बंदूक से, वो होती है उसकी प्रतिक्रिया, यानी कि उसकी रिएक्शन। दूसरा इसका एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे नाव पर कोई आदमी है, वो किनारे पर अगर छलांग लगाता है, कूदता है, तो वो एक्शन लेता है किनारे पर कूदने की तरफ, लेकिन उसकी प्रतिक्रिया होती है नाव पर कि नाव पीछे की तरफ धकेली जाती है उसके पैर से। तो ये दोस्तों न्यूटन का तीसरा नियम है। न्यूटन के अगर पहले नियम की बात करें तो क्या होता है दोस्तों कि कोई वस्तु अगर आराम की स्थिति में है तो वो आराम की स्थिति में रहना चाहेगी, यदि वो गतिमान है तो गतिमान रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगता। यानी an object will remain in rest और in motion until and unless any external force is applied on it. दोस्तों पहले नियम के कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे बस में कोई सवारी बैठी है और बस रुकी हुई है, तो रुकी हुई बस अचानक अगर चलती है तो बस के अंदर बैठी हुई सवारी को एकदम से पीछे की ओर एक झटका लगता है।
और ऐसे ही जब चलती हुई बस रुकती है दोस्तों तो अपर बॉडी सोचती है कि वो गतिमान रहे, लेकिन बस के साथ लोअर बॉडी रुक जाती है तो हमारी अपर बॉडी आगे की तरफ जाती है। तो ये जो ये जो एग्जाम्पल होता है दोस्तों, ये होता है न्यूटन के पहले नियम का। न्यूटन के पहले नियम से हमें फोर्स की परिभाषा का पता चलता है कि फोर्स कोई चीज़ होती है। इसके और एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं दोस्तों, जैसे कपड़े झाड़ते हैं, गद्दे को झाड़ते हैं तो उससे जो धूल निकलती है वो पहले नियम का एग्जाम्पल है। जैसे ताश का पत्ता रखा है गिलास के ऊपर और उसके ऊपर कोई कॉइन रखा हुआ है, तो ताश के पत्ते को अगर हम खींच लेते हैं तो कॉइन गिलास के अंदर गिर जाता है, वो भी पहले नियम का एग्जाम्पल होता है। दूसरे नियम की अगर बात करें तो दूसरे नियम से हमें फोर्स का फॉर्मूला मिलता है दोस्तों, जैसे F is equal to M A, यानी फोर्स यानी बल जो होता है वो मास यानी द्रव्यमान की गुणा जब एक्सेलरेशन यानी त्वरण से करते हैं तो फोर्स का फॉर्मूला मिलता है F is equal to M A. दूसरे नियम के क्या क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं दोस्तों, कि जैसे कोई लड़का गेंद को कैच कर रहा है ऊपर से, तो गेंद आ रही है तेज़ी से, उसको अपना हाथ क्या करना है, अगर वो हाथों को ऐसे ही रखेगा तो गेंद उसको चोट मारेगी हाथों पे, अगर वो गेंद के साथ हाथों को नीचे की तरफ खींचता है अपने तो वो क्या होगा, उसकी एक्सेलरेशन कम हो जाएगी और चोट कम लगेगी। जैसे कोई लड़का छत से कूदता है या दीवार से कूदता है कहीं से, तो वो कूदने के बाद अगर बैंड हो जाएगा तो उसकी टांगों पे चोट कम लगेगी, अगर वो सोचेगा कि सीधा का सीधा खड़ा रहूँ तो उसकी टांगें ज़रूर टूटेगी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा का परिमाण मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण यानी मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। दोस्तों इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा का परिमाण जो मापता है उसको बोलते हैं एमीटर। और जो गैल्वेनोमीटर होता है, गैल्वेनोमीटर क्या करता है, विद्युत धारा का पता लगाता है सिर्फ कि किसी सर्किट में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है या नहीं हो रही, तो उसे बोलते हैं गैल्वेनोमीटर। जनरेटर और मोटर का आपको पता है कि जनरेटर क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलता है, इसमें तेल डालते हैं और हमें बिजली मिलती है। और मोटर जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदलती है, इसको पहले बिजली देनी पड़ती है, फिर ये हमें मैकेनिकल एनर्जी देती है। जैसे फ़ैन वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं ना, ये सभी इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदलते हैं। इलेक्ट्रिक एनर्जी को बोलते हैं विद्युत ऊर्जा और मैकेनिकल एनर्जी को बोला जाता है यांत्रिक ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली पालन करने के लिए एक वैकल्पिक शब्द है। The optional word for the fish breeding is dash. दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी, मत्स्य पालन। ये क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आसान लग रहा है क्योंकि ऑप्शन में लिखा है मत्स्य पालन, लेकिन ये क्वेश्चन जब पूछा जाता है कई बार तो मत्स्य पालन ना लिखकर हिंदी में भी पीसी कल्चर लिख देते हैं और English में भी पीसी कल्चर लिख देते हैं। तो आपको याद रखना है कि इसका आंसर है पीसी कल्चर। दोस्तों ये पालन या कल्चर से रिलेटेड कई क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे एपीकल्चर क्या होता है, मधुमक्खी पालन होता है। विटीकल्चर क्या होता है, अंगूरों की खेती करते हैं जो उसको विटीकल्चर बोल देते हैं। तो आप इन सभी को क्या करना, ल्यूसेंट की बुक से एक बार देख लेना, यहाँ से कई बार क्वेश्चन पुट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मोटर यान कार्बन मोनोऑक्साइड का सबसे ज़्यादा उत्सर्जन कब करता है? When a motor vehicle emits maximum carbon monoxide. तो मोटर यान का मतलब जैसे कोई भी गाड़ी या कार वगैरह, ट्रक वगैरह जितने भी मोटर यान हैं, इनको बोल रहे हैं यहाँ पर कि वो कब करता है सबसे ज़्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड का ज़्यादा उत्सर्जन।
तो दोस्तों जब उसका इंजन निष्क्रिय हो जाता है, यानी कि उसका इंजन अच्छे से काम नहीं करता, तो वो क्या करता है, ज़्यादा प्रदूषण करने लग जाता है और उसके द्वारा जो धुआं निकलता है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। तो ऐसा नहीं है कि निष्क्रिय का मतलब ये नहीं है कि बंद हो जाए, वो बंद हुआ हुआ तो क्या करेगा उत्सर्जन, वो बंद अगर पड़ा है तो यानी कि वो काम अच्छे से नहीं करेगा जब उसका निष्क्रिय का मतलब ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्साइट डैश की एक अयस्क है। Bauxite is an ore of dash. दोस्तों बॉक्साइट जो होता है वो एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। अब अयस्क क्या चीज़ होती है दोस्तों, जैसे हम बोलते हैं कि लोहे की खान है, कोयले की खान है, तो वहाँ से जब हम लोहा निकालते हैं, ऐसा तो नहीं है कि हमें प्योर लोहा खान से मिल जाता है, वहाँ से जो चीज़ निकलती है उसमें खनिज पदार्थ होते हैं दोस्तों, धातु होती है, उसके साथ गंदगी मिली हुई होती है, तो उस पूरे के पूरे को बोलते हैं ओर यानी अयस्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कथन सही नहीं है? पहला कथन है, सर्च लाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। दोस्तों सर्च लाइट जो टॉर्च वगैरह होती है, जिसको बैटरी बोल देते हैं, तो उसमें अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। टॉर्च के बैटरी के पीछे जो गोल सा सरफेस होता है ना दोस्तों, चमकीला सा, उसी को बोलते हैं अवतल दर्पण टॉर्च में। नेक्स्ट देखिए, दंत चिकित्सक द्वारा अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो दंत चिकित्सक द्वारा अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, ये भी राइट आंसर है। शेविंग दर्पण के रूप में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है, तो शेविंग दर्पण के रूप में भी अवतल दर्पण का प्रयोग होता है, ये भी राइट आंसर है। वाहन में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। दोस्तों ये ऑप्शन जो है वो रॉन्ग है। वाहन में अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता, उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है साइड मिरर के रूप में। दोस्तों वाहनों से रिलेटेड दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो साइड मिरर, साइड मिरर तो हमने पढ़ लिया कि उत्तल दर्पण होता है साइड मिरर के रूप में, लेकिन जब पूछा जाए कि वाहनों में हेडलाइट में कौन सा दर्पण यूज होगा, तो हेडलाइट में दोस्तों अवतल दर्पण यूज होता है। टॉर्च में, बैटरी में जो भी हेडलाइट वगैरह होती है उन्हीं सभी में बल्ब के पीछे जो लगता है वो अवतल दर्पण लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक पौधों में प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित नहीं करता है? Which of the following factor does not affect the photosynthesis in plants. दोस्तों प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस होता क्या है? जब कोई भी ग्रीन प्लांट यानी हरा पौधा सूर्य की धूप की उपस्थिति में वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर और जड़ों द्वारा पृथ्वी से जल लेकर क्लोरोफिल की मदद से अपना भोजन तैयार करता है, उसी प्रक्रिया को फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। तो दोस्तों फोटोसिंथेसिस जो है वो पानी पर डिपेंड करती है, पानी उसको मिलेगा तो ही फोटोसिंथेसिस होगी। सूर्य का प्रकाश भी ज़रूरी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी ज़रूरी है, मृदा के रंग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम की कोशिकाओं को डैश कहते हैं। The cells of nervous system are called as. तो दोस्तों नर्वस सिस्टम की जो कोशिका होती है उसको हम बोलते हैं न्यूरॉन्स, और न्यूरॉन हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका भी होती है दोस्तों। यदि नेफ्रॉन की बात करें तो नेफ्रॉन क्या है, किडनी की स्मॉलेस्ट यूनिट होती है नेफ्रॉन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे धूप विटामिन कहते हैं? दोस्तों धूप विटामिन आप सभी को पता है कि विटामिन डी को धूप विटामिन बोलते हैं। इसका जो रासायनिक नाम होता है वो होता है कैल्सीफेरोल। दोस्तों इसे धूप विटामिन क्यों बोलते हैं? ऐसा नहीं होता कि ये धूप से हमें मिलता है, इसका निर्माण तो हमारी स्किन के नीचे ही होता है, लेकिन धूप की उपस्थिति में होता है, इसलिए इसको बोलते हैं धूप विटामिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर लेंसों की एसआई इकाई क्या है? दोस्तों पावर लेंस क्या होता है? जो ये नज़र के चश्मे होता है ना, इनमें जो लेंस यूज होते हैं इन्हीं को बोलते हैं पावर लेंस। तो इनकी जो क्षमता होती है उसको किस में मापते हैं? इनकी पावर को डायोप्टर में मापते हैं। राइट आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यौगिक का नाम बताएं। Name the compound N A two S two O three. दोस्तों जो N A two S two O three होता है उसका नाम होता है सोडियम थायोसल्फेट। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों यौगिकों से अक्सर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे बेकिंग सोडा या धावन सोडा किसको बोलते हैं, टेबल साल्ट किसको बोलते हैं, कास्टिक सोडा किसको बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर किसको बोलते हैं, जिप्सम का फॉर्मूला पूछा जा सकता है आपसे, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है। तो दोस्तों ये फॉर्मूले एमसीक्यू से, वैसे तो मैं एमसीक्यू के जरिए सारे फॉर्मूले आपको करवा ही दूंगा, लेकिन आप फिर भी इनको बुक से आप एक बार देख सकते हो, ल्यूसेंट की बुक में सारे दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे कठोर भाग है, the hardest part of human body is. तो दोस्तों इनेमल इसका राइट आंसर है डी। दांत पे जो, दांत की जो ऊपरी परत होती है ना उसको बोलते हैं इनेमल, और यही शरीर का सबसे हार्ड या कठोर पार्ट होता है। दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है, तो फिर आंसर होगा हीरा। हीरा सबसे कठोर पदार्थ होता है दोस्तों। अगर पूछा जाए सबसे कठोर धातु कौन सी है, तो सबसे कठोर धातु होती है प्लेटिनम। हीरा दोस्तों धातु नहीं होती, हीरा कार्बन का अपरूप होता है और कार्बन जो है वो नॉन मेटल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्र डैश का एक भाग है, chromosomes are the part of. दोस्तों क्रोमोसोम जो होते हैं वो डीएनए का पार्ट होते हैं। हमारी जो बॉडी होती है ना, बॉडी बनती है अलग अलग ऑर्गन से, ऑर्गन सिस्टम से, और अलग अलग ऑर्गन बनते हैं ऊतकों से, ऊतकों से मिलकर, टिश्यू से मिलकर, और जो अलग अलग टिश्यू होते हैं वो कोशिकाओं से मिलकर बनते हैं, और उन कोशिकाओं के अंदर डीएनए पाया जाता है दोस्तों। तो डीएनए का भाग फिर होता है गुणसूत्र। तो इसलिए ऊतक या रक्त तो आंसर नहीं होगा, क्योंकि रक्त तो जो खुद ही एक टिश्यू है, कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं, और परमाणु जो है वो रासायनिक विज्ञान में हम पढ़ते हैं, तो इसलिए राइट आंसर है डीएनए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक विघटनाभिक तत्वों का परमाणु क्रमांक डैश होता है, the atomic number of naturally disintegrating element is. दोस्तों इसका राइट आंसर है ए, यानी बयासी से अधिक, मोर देन 82। जितने भी हमारे एलिमेंट होते हैं उनमें बयासी से नीचे के जो एलिमेंट होते हैं, तत्व होते हैं दोस्तों, वो रेडियो एक्टिव नहीं होते। बयासी से ऊपर, बयासी या बयासी से ऊपर जितने होते हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं, यानी कि उनमें से विकिरण निकलती रहती है और वो खुद डिसइंटीग्रेट यानी कि खुद ही वो विघटनाभिक होते रहते हैं, यानी कि वो ख़त्म होते रहते हैं। तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्रकाश एक भिन्न माध्यम में प्रवेश करते समय मुड़ता है तो यह डैश कहलाता है। When light deviates while entering into another medium then it is called. दोस्तों यहाँ से देखो English का भी एक क्वेश्चन आपका तैयार होता है। While entering into another medium, मैंने प्रपोजिशन भी करवा रखा है English के क्वेश्चन का जो कराता हूँ मैं बताता हूँ कि इनटू कब यूज़ होता है, जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, जैसे फ्रॉग जम्प्ड इनटू वेल, यानी कि जब वो हवा से पानी में कूदा, तो जब मीडियम चेंज होता है तो इनटू का प्रयोग होता है। यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अपवर्तन। जब भी आपको ऐसा एग्जाम्पल मिले जिसमें लाइट की जो किरणें हैं वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो दोस्तों अपवर्तन होगा उसका राइट आंसर। लेकिन जब मीडियम चेंज नहीं होता तो वो होगा रिफ्लेक्शन यानी कि परावर्तन। दोस्तों परावर्तन, अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, इनके एग्जाम्पल या इनकी एप्लीकेशन से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। जैसे परावर्तन कहाँ पर होता है, जब हम दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखते हैं तो वहाँ पर परावर्तन होता है दोस्तों। अपवर्तन कहाँ पर होगा, तारों का टिमटिमाना, सूर्य का अस्त होने के बाद तक दिखाई देना या सूर्य उदय होने से पहले दिखाई दे जाना, ये अपवर्तन है। पेंसिल जब पानी में डुबोते हैं दोस्तों तो पेंसिल का टूटा हुआ दिखाई देना, ये अपवर्तन है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के क्या एप्लीकेशन या एग्जांपल हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपसे पूछा जाए कि ऑप्टिकल फाइबर में क्या नियम लगता है तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन लगता है। मृग तृष्णा या जैसे सड़क पे ऐसा लगता है कि पानी पड़ा है, वहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन का नियम लगता है। तो आप इन सभी को दोस्तों ध्यान से देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारे किस कारण टिमटिमाते हैं? दोस्तों ये अभी मैंने एग्जांपल दिया था कि जो तारे का टिमटिमाना होता है वो होता है प्रकाश के अपवर्तन के कारण। ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण क्यों होता है दोस्तों? हमारे वायुमंडल में क्या होता है कि गैसों की अलग अलग लेयर, अलग अलग परत होती है, तो तारों की तरफ से जो प्रकाश आता है वो हमारे वायुमंडल में घुसने के बाद अलग अलग प्रकाश लेयर से जब गुजरता है तो वो अपने मार्ग से डेविएट कर जाता है। और गैस की लेयर जो दोस्तों वो स्थिर तो होती नहीं है, तो प्रकाश की किरणें क्या होती है, अपने मार्ग से भटकती रहती है और हमें तारा एक जगह दिखाई ना देकर हमें तारे की पोजीशन लगातार बदलती दिखाई देती है, जिसकी वजह से हमें लगता है कि तारा टिमटिमा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आकार होता है। तो दोस्तों समतल दर्पण से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर होगा वस्तु के आकार के बराबर। तो समतल दर्पण में जो भी प्रतिबिंब बनेगा दोस्तों, जितनी वस्तु होती है उसके बराबर ही बनता है। और क्या पूछा जाता है कि दूरी कितनी होगी, तो जितनी दूरी पर हमने वस्तु रखी है उतनी ही दूरी पर प्रतिबिंब बनता है। यदि पूछा जाए कि यदि वस्तु को हम किसी स्पीड से दर्पण की तरफ लेके जाएं तो हमें वस्तु का प्रतिबिंब कितनी स्पीड से हमारी ओर आता नजर आएगा, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डबल स्पीड से।
अगर पूछे कि हमें पूरा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए मिरर की कितने बड़े मिरर की आवश्यकता होती है कम से कम, तो वो होता है जितनी वस्तु की हाइट है उसकी आधी हाइट के बराबर हमें मिरर की आवश्यकता होती है, तभी हमें पूर्ण प्रतिबिंब मिल सकता है। इससे बड़ा कितना ही हो उससे आधे से कम नहीं होना चाहिए दोस्तों। साथ में ये भी याद रखें कि समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा आभासी और सीधा होता है। यदि पूछा जाए कि दर्पण के सामने खड़े होकर यदि हम राइट हैंड उठाएंगे तो प्रतिबिंब का कौन सा हाथ उठेगा, तो दोस्तों ये राइट लेफ्ट का कॉम्बिनेशन होता है कि हम राइट उठाएंगे तो प्रतिबिंब का लेफ्ट हैंड उठता हुआ दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश जीवाश्म ईंधन का एक उदाहरण है। Dash is an example of fossil fuel. दोस्तों फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं? जो कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी क्या होते हैं? फॉसिल फ्यूल हैं। हज़ारों सालों पहले जो पेड़ पौधे, जीव जंतु पृथ्वी के नीचे दब गए थे टेम्परेचर और प्रेशर के कारण, वो फ्यूल में कन्वर्ट हो गए हैं, तो उनको बोलते हैं फॉसिल फ्यूल। तो राइट आंसर है डी, कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली करंट को डैश में अभिव्यक्त किया जाता है। Electric current is represented in. दोस्तों इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में अभिव्यक्त किया जाता है। इलेक्ट्रिक करंट की जो यूनिट होती है वो एम्पियर होती है। वोल्ट जो यूनिट होती है वो पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि विद्युत विभवांतर की यूनिट होती है। वाट जो होती है वो पावर की यूनिट होती है, शक्ति की। और कूलम जो होता है वो चार्ज की यूनिट होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम नियम के अनुसार current I is equal to, according to the Ohm's law current I क्या है दोस्तों? इसमें देखो फार्मूला पूछा है एक प्रकार से। तो ओम्स लॉ का फार्मूला क्या होता है? V is equal to I into R, यानी कि जो विद्युत विभवांतर होता है वो करंट और प्रतिरोधक का गुणनफल होता है। यहाँ पर अगर आई को इस साइड छोड़ दे दोस्तों तो आर कहाँ चला जाएगा? वी के डिवाइडेड में। तो ऑप्शन ए में जो आंसर है दोस्तों I is equal to V upon R, ये आंसर राइट होगा। अगर ओम्स लॉ के बारे में थोड़ा सा बताऊं तो ओम्स लॉ होता क्या है दोस्तों कि जितना ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस होगा उतना ही ज़्यादा करंट उत्पन्न होगा। सीधी सी बात है कि एक बैटरी लगाओगे तो जितना करंट उत्पन्न होगा, दो बैटरी में उससे ज़्यादा करंट उत्पन्न होगा। तो यही ओम्स लॉ कहता है कि V is directly proportional to I, यानी ज़्यादा विभवांतर ज़्यादा करंट। अभी सीधे अनुपाती का जो साइन होता है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का जो साइन होता, होता है उसको हटाने के लिए आर से गुणा कर देते हैं, तो फार्मूला बन जाता है V is equal to I into R, जिसमें V क्या है, विभवांतर है, I क्या है, करंट है, और आर क्या है, प्रतिरोधक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रोड या रेल परिपथ पर चक्रों पर झुकाव क्या प्रदान करने के लिए दिया जाता है? दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अभिकेंद्रीय बल प्रदान करने के लिए झुकाव दिया जाता है। अब अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल होते क्या है ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। अभिकेंद्रीय बल, दोस्तों अभिकेंद्रीय का मतलब क्या होता है? केंद्र की तरफ, यानी जहाँ पर अभी लगता है ना जो दोस्तों, अभी इसलिए लगता है कि दिशा को दर्शाने के लिए। तो अभिकेंद्रीय बल क्या होगा? जो बल केंद्र की तरफ लगे, जैसे हमने धागे पर कोई चीज़ बांध कर हम उसको घुमाते हैं तो हम हर बार क्या करते हैं, उसको केंद्र की तरफ खींचते रहते हैं, तो उस वस्तु पर जो बल लगता है वो अभिकेंद्रीय बल लगता है दोस्तों। ऐसे ही रोड परिपथ पर जो ये मेट्रो वगैरह ट्रैक वगैरह जो होते हैं, इन पर ये क्या करता है, ट्रैक को हम टेढ़ा कर देते हैं, जिससे ये फोर्स लगाता है कि वो केंद्र की तरफ जाए वो चीज़। यानी कि अगर तेज़ स्पीड में है और उस पर हमने घुमाव यानी कि बैंड नहीं दिया घुमाव पर, तो क्या होता है, वो चीज़ रोड से या ट्रैक से उतर सकती है। तो ऐसे एग्जाम्पल्स में जो बल लगता है दोस्तों वो होता है अभिकेंद्रीय बल, यानी केंद्र की तरफ। अपकेंद्रीय बल क्या होता है, जो बल वस्तु को केंद्र से दूर लेके जाए उसको बोलते हैं अपकेंद्रीय बल। जैसे कपड़े धोने की मशीन जो होती है उसमें पानी जो होता है दोस्तों वो केंद्र से दूर भागता है। जब दूध से मक्खन निकालने के लिए उसमें रई लगाई जाती है तो मक्खन भी दोस्तों क्या करता है, सेंटर से दूर भागता है, वहाँ पर भी अपकेंद्रीय बल लगता है। दोस्तों अपकेंद्रीय बल को English में बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और अभिकेंद्रीय बल को बोलते हैं सेंट्रीपीटल फोर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डैश कृत्रिम रेशम कहलाता है। Dash is called artificial silk. दोस्तों रेशम की बात हो रही है कि कृत्रिम रेशम कौन सा है, तो दोस्तों ऑप्शन ए जो रेयान है, रेयान को कृत्रिम रेशम बोला जाता है। Option A is right answer. Next question देखिए, जलवायु परिवर्तन और विश्वव्यापी तापक्रम वृद्धि पैदा करती है। Dash creates climate change and global warming. दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार हम पढ़ चुके हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है वो ग्रीन हाउस गैस होती है एक प्रकार से और ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खून का कौन सा तत्व रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है? Which element of the blood provides disease resistance power. तो दोस्तों जो डब्ल्यू बी सी होती है ना, वाइट ब्लड सेल, वो हमें रोग प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करती है। आर बी सी यानी रेड ब्लड सेल्स, इनका क्या काम होता है, ये ऑक्सीजन की वाहक होती है, ये लंग्स से ऑक्सीजन लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाती है। आरबीसी में हीमोग्लोबिन होता है और हीमोग्लोबिन में एक मेटल होती है आयरन। दोस्तों बात करें प्लेटलेट्स की अगर, तो प्लेटलेट क्या करती हैं, रक्त का थक्का जमने में मदद करती है। और प्लाज्मा क्या करता है, ब्लड का लिक्विड पार्ट प्लाज्मा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भोजन पकाने के पात्र के रूप में उपयोग में लेने के लिए किसी धातु के लिए निम्न में से कौन सा मानदंड उपयुक्त है? दोस्तों जब भोजन पकाते हैं तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा उष्मा अगर भोजन तक पहुँचे तो भोजन जल्दी पकेगा। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन बी, अधिक उष्मा चालकता। यदि कम उष्मा चालकता हुई दोस्तों तो ज़्यादातर हमारी जो उष्मा है, जो एनर्जी है हमारी गैस वगैरह की, तो वो तो ख़राब ही हो जाएगी। तो राइट आंसर है बी, अधिक उष्मा चालकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच आई वी किसे संपूर्ण नष्ट कर देता है? What is the totally destroyed by H I V. तो दोस्तों आप सभी को पता है जो एच आई वी जो होता है वो एड्स का वायरस होता है। इसकी फुल फॉर्म होती है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। तो नाम से ही पता है दोस्तों कि ये ह्यूमन की इम्यूनो सिस्टम जो होता है उसमें डिफिशियंसी लेके आता है, यानी कि उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम कर देता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? रक्षा यंत्रीकरण यानी कि डिफेंस मैकेनिज्म है उसको ये पूरी तरह नष्ट कर देता है। Option C is right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा असंपर्क शक्ति का उदाहरण नहीं है? Which of the following is not an example of non contact force. दोस्तों यहाँ पर शक्ति लिखा हुआ है, यहाँ पर बल लिखा होना चाहिए था क्योंकि फोर्स की बात हो रही है। तो दोस्तों तीन बल ऐसे हैं जो बिना कॉन्टैक्ट के लगते हैं, जैसे गुरुत्वाकर्षण बल। किसी भी दो ऑब्जेक्ट जिनमें कोई द्रव्यमान होता है उनके बीच में गुरुत्वाकर्षण बल लगता है, जैसे पृथ्वी और चंद्रमा के बीच, पृथ्वी और सूर्य के बीच, किन्हीं भी दो पत्थरों के बीच। दोस्तों ऐसे ऑब्जेक्ट जिनमें द्रव्यमान है उनमें लगता है गुरुत्वाकर्षण बल। तो गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो बिना कॉन्टैक्ट के लगता है, बिना संपर्क के लगता है। चुंबकीय शक्ति यानी कि मैग्नेटिक जो फोर्स होता है, मैग्नेटिक फोर्स भी बिना कॉन्टैक्ट के लगता है, दूर से ही लोहे को या दूसरी चुंबक को वो आकर्षित कर लेता है। यदि बात करें विद्युत स्थित शक्ति की, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल फोर्स, तो उसमें भी कॉन्टैक्ट की आवश्यकता नहीं होती। जबकि जो घर्षण शक्ति होती है ऑप्शन बी में, वहाँ पर कॉन्टैक्ट की आवश्यकता होती है, बिना फ्रिक्शन के, जैसे घर्षण बल नहीं लग सकता, जैसे हम चलते हैं पृथ्वी पर बिना फ्रिक्शन के नहीं चल सकते, और पेन वगैरह जो पेन से paper पे हम लिखते हैं वो भी फ्रिक्शन के बिना नहीं लिखा जा सकता। तो option B is right answer. Next question है, प्रकाशीय तंतु किस परिघटना पर आधारित है? दोस्तों प्रकाशीय तंतु ऑप्टिकल फाइबर को ही बोलते हैं। ये क्वेश्चन इस तरह भी पूछा जा सकता है कि ऑप्टिकल फाइबर की जगह प्रकाशीय तंतु लिखकर वो दे सकता है। तो ऑप्टिकल फाइबर में आपको पता है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन का नियम लगता है, तो प्रकाशीय तंतु लिखे या ऑप्टिकल फाइबर लिखे, राइट आंसर होगा डी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव का बारंबार श्रवण शक्ति सीमा क्षेत्र कितना है? What is the frequency limit of human hearing range. तो दोस्तों ह्यूमन की जो हियरिंग रेंज होती है या श्रवण शक्ति होती है वो होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। जो हर्ट्ज होती है यहाँ पे फ्रिक्वेंसी की यूनिट होती है, यानी कि जो आवृत्ति होती है उसकी यूनिट होती है हर्ट्ज, एच जेड से डिनोट करते हैं। अगर ध्वनि की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से नीचे हो तो उसको बोलते हैं अपश्रव्य ध्वनि। 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच हो तो श्रव्य ध्वनि। अगर 20,000 हर्ट्ज से ऊपर हो तो पराश्रव्य ध्वनि बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है। What is the chemical name of baking soda. दोस्तों बेकिंग सोडा जो होता है वो खाने का सोडा होता है, इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी कि N A H C O three. दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि धावन सोडा यानी कि कपड़े धोने का सोडा कौन सा होता है, तो होता है वो sodium carbonate N A two C O three. इन दोनों को आप ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प रक्त का घटक नहीं है? Which of the following option is not a component of blood. दोस्तों प्लेटलेट्स भी ब्लड में होती है, लाल रक्त कणिका यानी कि आरबीसी भी होती है, सफ़ेद रक्त कणिकाएँ यानी कि वाइट ब्लड सेल भी होती है, मायोसिन नहीं होता ब्लड में, तो राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में डैश प्रोटीन संश्लेषण में मदद करता है। In plants dash helps in protein synthesis. दोस्तों प्रोटीन सिंथेसिस में राइबोसोम मदद करता है, option B is right answer. यदि बात करें ए माइटोकॉन्ड्रिया की, तो माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल बोला जाता है, कोशिका का ये शक्ति ग्रह होता है, इसमें कोशिका की जो एनर्जी होती है वो स्टोर होती है। बात करें लाइसोसोम की, तो लाइसोसोम को आत्मघाती थैली या सुसाइड बैग ऑफ सेल बोला जाता है, कोशिका की आत्मघाती थैली बोला जाता है दोस्तों।
वैसे तो इसका काम डाइजेशन का होता है, लेकिन इसके अंदर जो मटेरियल होता है दोस्तों, जब ये फट जाता है तो ये पूरी कोशिका को ही ख़त्म कर देता है, इसलिए इसको सेल का सुसाइड बैग या कोशिका की आत्मघाती थैली बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्मोलॉजी किस अनुशासन का अध्ययन है? Seismology is a study of which discipline. दोस्तों सिस्मोलॉजी में क्या करते हैं, भूकंप यानी अर्थक्वेक का अध्ययन किया जाता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधों के कौन से छिद्र खुलते हैं जब उनमें पानी बहता है? Which pores of the plant open during photosynthesis when water flows into them. दोस्तों इसका राइट आंसर है बी, रंध्र यानी स्टोमेटा। पौधों की पत्तियों के ऊपर स्टोमेटा होते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं दोस्तों। जब एक्सेस वाटर निकालना होता है ना प्लांट को, तो सूर्य की उपस्थिति में ये स्टोमेटा खुल जाता है और एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर जो होता है वो इवेपोरेट हो जाता है, यानी कि ट्रांसपीरेशन की प्रक्रिया से उसको बाहर निकाल देते हैं। जब भी गैसों का आदान प्रदान करना होता है इन्वायरमेंट के साथ, तब भी ये स्टोमेटा खुल जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.